जितने के बाद हो पंग साल का कोई नहीं आरा सथे मियदे हैं देखेचार वह बेरोजगारी हो वयापारी परिशार उन्य एड़िए आज मोदी सरकार से भाजपा से परिशाद है तो अगर इस ब्रह्म में जीना चाहते हैं कि वह दो हजार निस में आने वाले हैं वापस तो उनकुन का ब्रह्म मुबारक हो मैं और साथ में ये भी सवाल को कि 21 पार्टियां कोंग्रेस में सामिर हुए हैं क्या आप भी उनको सपोर्ट करती हैं आज भारत लिए हम इस मुद्व का समर्थन कर रहे हैं क्योंकि हम ये मानते हैं कि एक आम जंता का सवाल है और आम जंता मोदी जी से पूछना चाहती है कि जब चार साल पहले आपने चुनाद हो था तब आपने कहा था बहुत हुई महगाई की मार अब की बार मोदी सरकार लेकिन आज महगाई की मार हम देखते हैं कि चार साल में बढ़ती जा रही है और यह भी समझना पढ़ेगा कि जब पेटरोल और डीजल का दाम बढ़ता है या दिवालों इसा नहीं पर प्रभाड़ ता इसा नहीं है कि इससलिग फ Cheese का दाम बढ़ता है कि और चीज का दाम बढहता है हमें हमारा ये मानना है कि अगर प्रोटेस्ट होना चाहिए तो शांती होना चाहिए लेकिन ये मुद्धा ऐसा है महगाई का क्यूंकि आम जंता को परिशान कर रहा है इसलिए हम सामने आए हैं वाम तंदी पार्टियों के समर्थन में तो शुले हमारी पार्टि की तरफ से कहा का है कि कॉंग्रिस की राज में प्रचार भी था महगाई भी था बेरोजगारी भी था इसलिए शायद कॉंग्रेस के पास यह मौरल अथारिटी नहीं है लेकिन फिर भी क्योंकि यह जंता का मुद्धा है आम इंसानों का मुद्धा है महगाई से दिफारत का हर नागरिक प्रभावित है हर रहने वाला अश्मा झाले के लिए मोड़िगिक है एुष माई मैं तर्च फ्राड घ्या रखवार प्रचाव जाए लग्र।